स्वागत है दोस्तों आप सभी लोग का मेरे YouTube channel technical CK में। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Acer Nitro 5 के बारे में, जो 2021 मॉडल होने वाला है, ठीक है। तो ये दोस्तों काफ़ी फेमस एक गेमिंग लैपटॉप सीरीज़ है जो कि पिछले साल भी था और पिछले के पिछले साल भी था, ठीक है। तो इसमें बस थोड़ा सा अपडेट करके इस बार 2021 का मॉडल नाम दे के इसे यहाँ पर लॉन्च कर दिया गया है। और इसमें आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर्स इस बार प्रोवाइड किए गए हैं जो कि आपको पिछले वर्जन में नहीं मिलते थे, ठीक है। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा दोस्तों, आपको सारी डिटेल्स मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ में इसका Buy link भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप बाय कर सकते हैं। और इसके सारे डिटेल, प्राइस, वो सारी चीज़ मैं आपको इस वीडियो के एंड तक आपको बता दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को कंप्लीट यहाँ पर देखिएगा। तो चलिए बिना देरी किए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर स्टार्ट करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो डिस्प्ले आपको इसमें देखने को मिल जाएगा दोस्तों 15.6 इंचेस का एक TFT LCD display, ठीक है। तो ये TFT display इसलिए इसमें यूज़ किया गया है क्योंकि ये एक गेमिंग लैपटॉप है दोस्तों, इसलिए इसमें TFT display use किया गया है। TFT display का दोस्तों खासियत ये है कि इसमें आपको काफ़ी हाई रिस्पॉन्स रेट आपको देखने को मिल जाता है। और इस लैपटॉप में आपको 3 मिली सेकेंड्स का यहाँ पर रिस्पॉन्स रेट या फिर रिस्पॉन्स टाइम आप कह सकते हैं इसमें मिलता है, जो कि IPS panel में इस उतना कम नहीं मिल पाता है। और साथ में ही दोस्तों इसमें दिया गया है 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है। तो ये सारी चीज़ मिलकर इस डिस्प्ले को काफ़ी बेहतरीन बना देते हैं और व्यूइंग एंगल्स और कलर वगैरह काफ़ी अच्छा इसमें आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों इसके प्रोसेसर के बारे में। तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाएगा दोस्तों, एक आएगा दोस्तों i5 के साथ और दूसरा आएगा दोस्तों i7 के साथ। और ये दोनों ही दोस्तों 10th generation पे बेस्ड होने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें एक यही दिक्कत है दोस्तों कि अभी भी इसमें 10th generation का प्रोसेसर यूज़ किया जा रहा है, जो कि थोड़ा सा आउटडेटेड अब हो चुका है, क्योंकि अब 11th generation का प्रोसेसर ऑलरेडी आ चुका है और काफ़ी सारे लैपटॉप्स में ऑलरेडी है, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों GPU के बारे में। तो इसमें यूज़ किया गया है Nvidia GeForce RTX 3060 graphics card, जो कि आपको 6 GB का VRAM provide करता है DDR6 पे, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ये ग्राफिक्स कार्ड है दोस्तों। जैसे कि आप लोग को पता होगा 3000 सीरीज़ का ये ग्राफिक्स कार्ड है और ये लैपटॉप में पहली बार ये आया है और ये फर्स्ट लैपटॉप है दोस्तों जो कि इस ग्राफिक्स कार्ड के साथ इंडिया में आया है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ये लैपटॉप और साथ में ग्राफिक्स होने वाला है इसमें, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके रैम के बारे में। तो इसमें आपको प्री इंस्टॉल 8 GB का रैम दिया जाता है, जिसे आप एक्सपेंड कर सकते हैं अप टू 32 GB तक, ठीक है। बट प्री इंस्टॉल आपको 8 GB का रैम इसमें दिया जाता है, ठीक है। साथ में बात करते हैं इसके स्टोरेज के बारे में। तो इसमें आपको 256 GB का यानी 256 GB का SSD provide किया जाता है, प्लस आपको 1 TB का HDD provide किया जाता है, ठीक है। तो HDD में आप अपने सारे गेम्स रख सकते हैं, जो कि थोड़ा कम पड़ जाएगा मेरे हिसाब से। बाकी आप 1 TB में आप अपने फाइल सबको रख सकते हैं। दोस्तों सामने की तरफ बात करते हैं तो इसमें आपको 720p का एक HD webcam देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। जो और साथ में आपको डुअल माइक्रोफोन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और इसमें एक बात करते हैं नीचे की तरफ आपको कीबोर्ड काफ़ी बढ़िया इसमें देखने को मिल जाता है। आपको बैकलाइट कीबोर्ड देखने को मिल जाता है जो कि RGB supported है और साथ में 4 जोन लाइटिंग इसमें सपोर्टेड है दोस्तों, को काफ़ी बढ़िया यहाँ पर लगता है। साथ में इसमें नैनो सेंस की भी दिया जाता है और साथ में एसर कूल बूस्ट करके यहाँ पर दिया जाता है, जिससे कि आपके लैपटॉप को यहाँ पर काफ़ी ठंडा यहाँ पर रखेगा इस टेक्नोलॉजी के थ्रू, ठीक है। अब बात कर लेते हैं स्पीकर्स के बारे में। तो इसमें आपको दिया जाता है दोस्तों स्टीरियो स्पीकर्स विथ DTS-X के सपोर्ट के साथ, ठीक है। तो ओवरऑल इसमें साउंड का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको मज़ा आने वाला है सुनने में। बात कर लेते हैं इसके बैटरी के बारे में। तो इसमें आपको दिया जाता है 57.5 वाट आवर का बैटरी, जो कि आपको लगभग से 10 आवर का यहाँ पर बैकअप प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। कनेक्टिविटी की यहाँ पर बात किया जाए तो आपको वाईफाई 6 मिल जाता है, साथ में ब्लूटूथ वर्जन 5.0 देखने को मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों इसके पोर्ट्स की तरफ, ठीक है। तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है 3.2 जनरेशन 1 का एक पोर्ट, साथ में 3.2 जनरेशन 2 का 2 पोर्ट और HDMI port, साथ में RJ45 का पोर्ट, 3.5 mm जैक में आपको टाइप C का भी पोर्ट मिल जाता है। ये सारे पोर्ट आपको देखने को मिल जाते हैं इस लैपटॉप में, जो कि ओवरऑल ठीक है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इस लैपटॉप के वेट के बारे में, ठीक है। तो ये लैपटॉप आपको सिर्फ 2.3 kg का देखने को मिल जाता है, जो थोड़ा सा हैवी है दोस्तों। अब यहाँ पर फाइनली यहाँ पर बात करते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। तो सबसे पहले शुरू करते हैं इसके प्रोज से, ठीक है। तो इसमें आपको ग्राफिक्स कार्ड जो दिया गया है वो काफ़ी बेहतरीन है, उसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। साथ में आपको स्टोरेज भी मेरे हिसाब से ठीक है, साथ में ओवरऑल कीबोर्ड वगैरह ये सारी चीज़, पोर्ट्स वगैरह सारे चीज़ अच्छे इसमें देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो इन सब में कोई दिक्कत नहीं है। बढ़ते हैं यहाँ पर कॉन्स के तरफ में, कॉन्स के बारे में, ठीक है। तो इसमें जो आपको प्रोसेसर दिया जाता है वो काफ़ी आउटडेटेड अब हो चुका है, ठीक है। इसे थोड़ा सा अपडेट करना चाहिए था। बात करते हैं यहाँ पर रैम के बारे में। आपको अभी भी 8 GB का रैम इसमें प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर ये 16 GB आपको प्री इंस्टॉल इसमें मिलता है तो काफ़ी बेहतरीन होता है मेरे हिसाब से। स्टोरेज में बात किया जाए दोस्तों, आपको अगर आपको 256 GB की जगह अगर आपको 512 GB का SSD दिया जाता तो मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा होता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये थे मेरे हिसाब से ये सारे कौन है जो कि आने वाले लैपटॉप में ये फिक्स हो जाए, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में, ठीक है। तो इसका जो दोस्तों बेस वेरिएंट है मीन्स i5 और साथ में 8 GB RAM आपको मिलता है, वो स्टार्टिंग होता है दोस्तों 90,000 से, ठीक है। और ये अभी आपको Amazon पे मिल जाएगा, आप चाहे तो इसे जाके बाई कर सकते हैं या फिर आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों। काफ़ी बेहतरीन ये लैपटॉप है, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर कोई सा भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके बोल सकते हैं, और इस वीडियो को लाइक कर दे और अपने फेसबुक में यहाँ पर शेयर कर दे इस वीडियो को, ठीक है। और मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।